bina password ke अपनी email id को कैसे login करें या फिर अपनी gmail id को कैसे login करें। अगर आप जो है अपनी gmail id को login करना चाहते हो bina password ke तो बिल्कुल सही वीडियो पर आपने क्लिक किया है। आपके पास चाहे फ्रेंड्स कोई सा भी मोबाइल हो, Redmi, Vivo, Oppo, Samsung, Realme, तो चिंता की कोई बात नहीं, मैं आपको बताऊंगा आप जो है बिना किसी पासवर्ड के जो है अपनी email id या फिर कह सकते हो gmail id को कैसे login कर सकते हो, वो भी बिल्कुल आसानी से मैं आपको बताऊंगा। आपको यहाँ पे पासवर्ड डालने की ज़रूरत ही नहीं है और आप डायरेक्टली जो है अपना email id को login कर सकते हो, मतलब bina password ke आप अपनी gmail id या फिर email id को खोल सकते हो, उसको ओपन कर सकते हो, उसको login कर सकते हो। सबसे पहले फ्रेंड्स अगर आप इस चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। अब फ्रेंड्स आप देखो, जैसे आप अपनी email id को login कर देते हो तो यहाँ पे आपको पासवर्ड मांगता है, तो आपको पासवर्ड देने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फॉरगेट पासवर्ड के नाम से। अब फ्रेंड्स इसको यहाँ से आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पे कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा। Then आपको यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है ट्राई अदर वे, तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे क्लिक करोगे तो then आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ट्राई अदर वे, फिर से एक और बार, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देखना यहाँ पे मैं कुछ भी नहीं करूँगा, तो यहाँ पे देखो जस्ट आपको दो ऑप्शन पूछेगा, एक पूछेगा आपको टेक्स्ट और एक आपको कॉल का ऑप्शन आएगा। तो देखो अगर आपको ऐसा ऑप्शन आ जाता है तो आप यहाँ पे टेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। Then यहाँ पे देखो टेक्स्ट के ऑप्शन पे आप जैसे क्लिक करोगे तो लाइव प्रूफ के साथ देख लो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपके मोबाइल के अंदर जो ओटीपी आएगा, यहाँ पे कुछ इस तरीके से जनरेट हो जाएगा। Then यहाँ पे आपका जो है कुछ इस तरीके से डायरेक्टली bina password ke आपका जो यहाँ पे कंटिन्यू का एक ऑप्शन आएगा। Then आपको इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स मैंने जैसे क्लिक किया तो देखो यहाँ पे मेरा जो है bina password ke मैंने यहाँ पे जो है मेरी gmail id, मेरी email id को मैंने यहाँ पे ओपन कर दिया है। अब प्रूफ के साथ देख लो यहाँ पे, तो कुछ इस तरीके से आप जो है bina password ke बिना email के जो है अपने मोबाइल के अंदर जो है अपने gmail ID, email ID को खोल सकते हो, उसको login कर सकते हो बिल्कुल आसानी से। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ जाती है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और हाँ, मैंने जो प्रोसेस किया है उसके लिए अगर आपका जो है gmail id, जो email id है आपके नंबर के ऊपर जो है वेरीफाइड है, मतलब आपने अपने नंबर के ऊपर जो है, इसको जो है यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन या फिर लगाया था या फिर अकाउंट ऐड अकाउंट रिकवरी के ऑप्शन पर जो आप अपना नंबर दिया था उसी नंबर पे आपका जो ओटीपी जाएगा, जहाँ से आप जो है bina password ke उसको login कर सकते हो। लेकिन हाँ, जो सिम कार्ड जो है, जो आपने नंबर दिया था वो नंबर आपके मोबाइल में होना ज़रूरी है, उस सिम कार्ड, तभी आपका ये काम करेगा। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मिलते हैं हम किसी नए वीडियो के साथ किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।